नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel deep computer में। मैं आज आपको बताऊंगा कि जो नर्सिंग का पोस्ट आया है 569 पोस्ट, उसके बारे में आज हम बात करेंगे कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, क्या क्या उसमें आपका नियम कायदा कानून है। यहाँ पे जो मैं इसकी वेबसाइट में चले जाऊँगा cg.nic.in, ये वेबसाइट की लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिएगा ये कुछ दिखाई दे रहा है नोट, ये PDF है। इस PDF का भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो जो पोस्ट है टोटल आपके 569 पोस्ट है, जिसमें सब संभाग के हिसाब से दिया गया है यहाँ पर। और नीचे आएंगे, इसका जो तारीख है 17 तारीख से लेके 31 तारीख के बीच में आप भर सकते हैं। इसकी वेबसाइट यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है क्या है। और थोड़ा सा नीचे आते हैं तो देखिएगा यहाँ पे आपको यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता है वो बताया जा रहा है, BSc nursing होना चाहिए आपका, या फिर PBBS nursing होना चाहिए। और सेकंड जो मुख्य बातें हैं वो नर्सिंग काउंसिल जीवित पंजीयन होना चाहिए, ये सबसे मुख्य बातें हैं। Then उसके बाद आपको आएंगे तो 18 वर्ष से लेके 35 वर्ष तक के बीच के लोग भर सकते हैं। यदि कास्ट वाले हैं तो 5 वर्ष का और छूट मिलेगा। टोटल 45 वर्ष के अधिक आप नहीं भर पाएंगे। ठीक है, देखते हैं। और नीचे आने के बाद यहाँ पे प्रमाण पत्र त्रुटिपूर्ण या गलत उम्मीदवार चयन रिक्त होने पे कोई भी व्यक्ति एक संभाग से एक ही आवेदन कर सकता है, अलग अलग संभाग के लिए अलग अलग आवेदन नहीं माने जाएंगे और वो निरस्त कर दिए जाएंगे। आपको चयन हेतु जो मापदंड दिया गया है वो है कि जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है जो आपके भी आपने किया हुआ है उसका 85% दिया जाएगा। यदि आपने कहीं शासकीय सेवा के तहत काम किया गया होगा तो प्रतिवर्ष 3 अंक के हिसाब से 15 अंक तक निर्धारित किए गए हैं, जिसकी आपके कुल जोड़ के हिसाब से आपको मेरिट सूची तैयार किया जाएगा, उसके अनुसार ही आपकी यहाँ पे भर्ती लिया जाएगा। आगे देखते हैं, इसका प्रिंट आउट निकाल के आपको हस्ताक्षर करके फिर से अपलोड करना होगा। वो कैसे करेंगे मैं आपको आगे बता दूंगा। तो ये था सारी जानकारी। चलिए अब देखते हैं कि हम यहाँ पे फॉर्म कैसे भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे आप गूगल के ब्राउज़र आ जाइए, यहाँ पे आप लिखिए cg.nic.in, यहाँ पे आपको इस तरह से दिखाई देगा। इसके बाद आप यहाँ पे देखिए नोटिस बोर्ड में आ जाइए, यहाँ पे देखिए ऑनलाइन आवेदन करें पे, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखने बोल रहे हैं। जो नाम लिखेंगे वो आप अपने शैक्षणिक योग्यता के हिसाब से ही लिखेंगे। और उसके बाद आप यहाँ पे एक सेंड OTP पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप OTP आएगा यहाँ पे डालिए, then उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर कर देंगे। रजिस्टर करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जा रहा है, इसे आप कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद ओके दबाइए।
तो यहाँ पे आपको फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर डालने बोल रहा है। मैं यहाँ पे जो कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। Then यहाँ पे मैं OTP पे क्लिक करता हूँ। तो मेरे मोबाइल में फिर से एक OTP आएगा। ये OTP को मैं अब यहाँ पे डालूँगा। Then उसके बाद लॉगिन करने के बाद ये हमसे पूछा जा रहा है कि आप छत्तीसगढ़, क्या आप छत्तीसगढ़ के निवासी हैं, तो यस कर देंगे। जैसे यस करेंगे तो नीचे कुछ ऑप्शन आएगा। उसके बाद आप कौन से ज़िले के निवासी हैं, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप कौन से पोस्ट के लिए भरना चाहते हैं, तो अपन staff nurse के लिए भर रहे हैं तो staff nurse पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन डिटेल आ रहा है। यहाँ पर देखिएगा आपको नाम है, पिता का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, कैटेगरी है, जेंडर है, ये सारा चीज़ आपको पूछा जा रहा है। आप इसे बड़े ही ध्यानपूर्वक इसको भरिएगा, किसी चीज़ में गलती ना करें, आराम से भरिएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। अभी एक बार एडिट किया आपको मिलेगा। तो आप यहाँ पे सबसे पहले आपको कौन से डिवीज़न से भरना है वो आपको देखना है। आपके 4 डिवीज़न दिए गए हैं, रायपुर, बिलासपुर, बस्तर और, तो मैं यहाँ पे देख भर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे डिटेल भरना चालू करता हूँ। चलिए तो मैं आपको डिटेल भर के आपको बता दूंगा कि किस तरह से भरना है। मैं डिटेल भर लेता हूँ फटाफट आपका टाइम बचाने के लिए। तो ये मैंने पूरा डिटेल भर लिया है। मैं एक बार फिर से एक सरसरी तौर पे चेक कर लेता हूँ कहीं कुछ छूटा तो नहीं है, कोई गलती गलत तो नहीं भर लिया हूँ। ये सब सही है मेरा। आप भी दोबारा एक बार चेक करके ही भरे दोस्तों, क्योंकि बार बार उसके बाद सबमिट करेंगे। यहाँ पे देखिएगा एडिट एप्लीकेशन परिवर्तित नहीं किया जा सकता बोल रहा है सबमिट करने के बाद, तो आप एक बार अच्छे से ही चेक करके भरे, ठीक है। Then होने के बाद ये staff nurse पे क्लिक कर लेते हैं। अभी हमारे पास जो फॉर्म भरे हैं वो आ गया है, इसका हम यहाँ पे एक बार और चेक कर लेते हैं। Then उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। अब ये हमें अपने मार्कशीट को अपलोड करने बोल रहा है। देखिए दोस्तों, इसमें जो मेन है इसका प्रिंट आउट लेके आपको इसमें हस्ताक्षर करके इसे अपलोड करना है। तो मैं यहाँ पे चलो प्रिंट आउट ले लेता हूँ।
यदि आप अभी प्रिंट आउट नहीं करना चाहते हैं तो सेव एज PDF करके दिया रहता है वहाँ पर प्रिंटर की जगह में, तो आप PDF में सेव कर लीजिए, then उसके बाद प्रिंट आउट का बाहर से जाके निकलवा लीजिएगा। ठीक है, तो अब मैं बैक आ जाता हूँ। अब मैं यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट में जाऊँगा, जो मुझे अपलोड करना है, जो पोस्ट डालना है वो staff nurse. अब यहाँ पे मुझे आप यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस का डालने बोल रहा है और यहाँ पर मुझे बोला जा रहा है कि आपने जो फॉर्म सबमिट किया है उसे साइन करके यहाँ पर अपलोड करने बोल रहे हैं। तो एक्सपीरियंस का जो साइज़ है वो आपका 500 KB से नहीं होना चाहिए ज़्यादा, और जो आवेदन का साइज़ है वो 200 KB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप इसमें ध्यान रखिएगा। यदि आपको नहीं मालूम है कि इस साइज़ को JPG form है उस यहाँ पे हम सबमिट कर देंगे। तो इस तरह से हम अपना फॉर्म यहाँ पे सक्सेसफुली भर सकते हैं। बस दोस्तों इतना ही करना है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, have a nice day, take care.